Hello my dear students, Magnet Brains के हिंदी चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपकी इंग्लिश टीचर प्राची वर्मा और जैसे कि आप सबको याद होगा कि हम हमारी बुक Honeydew की यूनिट फोर का चैप्टर पूरा कर चुके हैं और तो और हमने हमारी जो पोम है the last bargain जो कि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित है उसको हम पढ़ चुके थे। तो अब बारी है उसकी समरी पढ़ने की। तो हम बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं हमारी समरी, ताकि आपको एक बेहतर समझ हो जाए कि इस पोम में आखिर बात क्या की गई है और आप इनके सवालों के जवाब भी दे पाएँ। तो इस पोएम शुरू होती है क्या, the poem describes a man who is in search of work on his way. वो अपने एक रास्ते में है और वो काम ढूंढ रहा है। He encountered different types of people who wanted to hire him. Encountered मतलब उसका सामना होना, सामने आना। बहुत सारे अलग अलग प्रकार के लोग आते हैं जो उसे किराए पर रखना चाहते हैं अपने काम के लिए। In the morning he met with a king who wanted to hire him with his power. सुबह में वो एक आदमी एक राजा से मिलता है जो अपनी ताकत के बलबूते पर, अपनी जो शक्ति है उसके बलबूते पर उसको हायर करना चाहता था। Then in the afternoon he met with an older man. एक बूढ़े आदमी से वो दोपहर में मिलता है जिसके पास एक सोने के सिक्कों का थैला था। And wanted to hire him with his money. और इस प्रकार वो अपने पैसे के मदद से उसको किराए पर लेना चाहता था। तो हमने देखा कि इसमें वो अलग अलग लोगों से मिलता है जिन जो लोग उसको अपनी शक्ति, अपने पैसे के बलबूते पर जो है हायर करना चाहते हैं, उसको काम पे अपने पास रखना चाहते हैं। लेकिन इतने पावर, मतलब राजा से ही सीधे उसके पास एक नौकरी का जो ऑफर आया था वो उसने ठुकरा दिया और सोने के सिक्के जो थे तौले जा रहे थे उसके लिए कि कितने सिक्के मैं तौलूं, वो बूढ़ा आदमी बोल रहा था जिससे मैं तुम्हें किराए पर ले लूं, उसने वो बात से भी वो मुकर गया। और ऐसा क्यों हुआ हम आगे देखते हैं। शाम को वो एक ऐसी औरत से मिला जो कि फूलों के बगीचे में थी। She said she would hire him with a smile. उसने कहा कि मैं अपनी जो मुस्कुराहट है उससे तुम्हें हायर करूंगी। But the man refuses all their offers. और इन सब चीज़ों को वो क्या करता है, ठुकरा देता है। और अंत में वो एक बच्चे से मिलता है जो कि एक सी शोर पर, एक समुद्र के किनारे या नदी के किनारे बैठकर सीपियों से खेल रहा था और वो कहता है कि मैं कुछ नहीं दूंगा तुम्हें हायर करने के लिए। तो उसको बहुत ही हल्का महसूस होता है। The man agreed to him as in his opinion freedom is more valuable than power, money और ब्यूटी. यहाँ पर हमने ब्यूटी देखी जो उस फेयर मेड, उस मेड के पास थी, उस आया के पास थी, मनी जो कि उस आदमी के पास था जो बूढ़ा आदमी था, और पावर जो कि किंग के पास था। तो इन तीनों तीनों चीज़ों से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा ज़रूरी, महत्वपूर्ण हमारे जीवन में हमारी स्वतंत्रता होती है। अगर हमारे पास स्वतंत्रता होगी तो शायद हम इन तीनों को पा सकते हैं, लेकिन अगर हमारे पास इनमें से कोई एक चीज़ है लेकिन हम स्वतंत्र नहीं हैं तो उसकी क्या वैल्यू है, उसकी कोई कीमत नहीं है।
तो हमने क्या देखा कि वो शाम को एक औरत से मिलता है, एक मेड से मिलता है जो कि फूलों के बगीचे में रहती है और वो कहती है कि मैं अपनी खूबसूरती से लूँगी, लेकिन वो मना कर देती है उस खूबसूरती से करने में, वो खुद ही मुकर जाती है क्योंकि उसकी खूबसूरती जो है वो मुरझा जाती है और उसके बाद में वो रोने लग जाती है और वो मना कर देती है क्योंकि जब वो मुरझा गई तो वो किस बलबूते पर उसको किराए पर लेगी। और जब उसे वो बच्चा ऑफर करता है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगा जब मैं तुम्हें किराए पर लूँगा, तब उसकी समझ में आता है कि जो फ्रीडम है वो कितना ज़रूरी है। तो ये थी उसकी छोटी सी एक समरी जो कि उसका इंट्रोडक्शन हम समझ सकते हैं। अब हम उसको लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं कि हर स्टैंजा में कैसे समझाया गया है इस पोम को। शुरुआत कैसे होती है कि जो पोएट है हमारा वो ये सब डिस्क्राइब कर रहा है कि एक व्यक्ति है जो नरेटर है इस पूरी पोम का, वो काम ढूंढ रहा है। अब वो सुबह सुबह चिल्लाता है, मतलब बहुत ही दुख से भरी आवाज़ में, पीड़ा कष्ट में है, वो जूझ रहा है और वो चिल्लाता है कि आओ मुझे किराए पर ले लो, मुझे काम दे दो। तो जब वो रोड पर चल रहा था सुबह सुबह, जो कि स्टोन से भरी हुई रोड थी, स्टोन पेव्ड रोड थी, एक किंग आता है अपने रथ पर, अपने चैरियट पर आता है और अपने उसके हाथ में उसकी तलवार रहती है। Who had a sword in his hand, वो उसको ऑफर करता है कि अगर तुम मुझे आ, मतलब मेरे लिए काम करोगे, मैं तुम्हें किराए पर ले लूँ, तो मैं मेरी पावर रहेगी तुम्हारे पास, कि मैं राजा का जो हूँ नौकर हूँ, ये करके मेरी पावर रहेगी, मैं अपने पावर के बलबूते पे तुम्हें हायर करना चाहता हूँ, तुम्हें किराए पर लेना चाहता हूँ, ठीक है। तो जो मैन है, the man felt that the king was not worth much, उसकी उतनी जो थी कीमत नहीं थी, उसका उतना मूल्य नहीं था। So he refuse the king's offer, उसने राजा के इस ऑफर को, इस प्रस्ताव को मना कर दिया। तो क्या हुआ, सुबह सुबह जो था वो व्यक्ति काम ढूंढने निकला, पत्थर वाली रोड पर वो चल रहा था और चिल्ला रहा था कि मुझे किराए पर ले लो। जब एक राजा अपने रथ पर बैठकर तलवार हाथ में लेके आया अपनी पावर दिखाने के लिए, अपनी ताकत दिखाने के लिए कि मैं इतना ताकतवर हूँ, अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो तुम्हें मेरी ताकत मिलेगी, मेरा जो प्रोटेक्शन है, मेरी जो मेरे द्वारा जो एक सुरक्षा है वो मिलेगी, क्योंकि तुम मेरे आदमी हो, तुम मेरे लिए काम करोगे। लेकिन उस व्यक्ति को क्या लगा कि इस ताकत की क्या मूल्य, और मैं इसके सबसे पहले तो इसके बोझ तले दब जाऊंगा, क्योंकि ये पावर जो है ये मेरे लिए एक बोझ हो जाएगी कि मैं इसके लिए काम कर रहा हूँ, इसलिए मुझे सुरक्षा मिल रही है। तो पहली चीज़ तो यहीं उसका मूल्य ख़त्म हो गया क्योंकि मैं दबाव में जीऊँगा। दूसरी चीज़, उसका मूल्य क्या है, क्या वो किसी काम की है उसके, क्या उससे उसका जीवन यापन हो पाएगा? और अगर ताकत या शक्ति रहेगी भी, वो पावर जो है उस राजा की वो रहेगी भी, तो वो कब तक रहेगी, वो एक दिन तो खत्म हो ही जाएगी। तो इसलिए उसने यहाँ पर इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया। आगे क्या हुआ कि सेकंड ऑफर में, अगले प्रस्ताव में उनके पास दोपहर की बात है, जब बहुत ही ज़्यादा चुभती हुई धूप हो रही थी, स्कॉर्चिंग मतलब चिड़चिड़ करने वाली या चुभने वाली धूप हो रही थी, वैसा मौसम हो रहा था, तो वो सरप्राइज हो गया क्योंकि वो मतलब चौंक गया क्योंकि दोपहर में सबके दरवाजे बंद थे, लेकिन एक बूढ़ा आदमी आया एक थैला लेकर जिसमें सोने के सिक्के भरे हुए थे, और वो उसके पास आया ऐसी आड़ी टेढ़ी रोड पर, और उस ओल्डर मैन ने बोला कुछ, उसको देखा और फिर अपने सिक्के तौलने लग गया। मतलब उस उसने पहले आदमी की जो वैल्यू है उसको आंका, है ना, उसे समझने की कोशिश करी और उसके बाद में उसके सिक्के तोलने लगा कि इसके लिए कितने सिक्के तोले जा सकते हैं, इसको कितने पैसे में खरीदा जा सकता है। तो फिर क्या हुआ कि उसने बोला कि मैं अपना पैसा तुम्हें दूंगा and then offered him gold coins in return for his labour, कि अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो मैं उसके बदले में तुम्हें सोने के सिक्के दूंगा। The man did not accept this offer as he felt that gold could not buy everlasting happiness. जो खुशी, सुकून और स्वतंत्रता है वो ये सोने के सिक्के नहीं खरीद पाएंगे जो मुझे चाहिए, तो उसने इस प्रस्ताव को भी ठुकरा दिया। तो क्या हुआ यहाँ पे, दोपहर हो गई, सुबह के वक्त वो राजा से मिला, दोपहर में वो जब ऐसी आड़ी टेढ़ी गली में घूम रहा था तो वहाँ पर उसने देखा कि सबके दरवाजे बंद हैं, लेकिन एक बूढ़ा व्यक्ति आता है उसको नौकरी देने के लिए और उसको देखकर उसका मूल्यांकन करता है कि वो क्या उसकी वैल्यू है, क्या उसका मूल्य है, और उसके बाद में फिर अपने सोने के सिक्के वो तौलने लग जाता है कि इसको कितने सोने के सिक्के मैं दे सकता हूँ नौकरी देने के लिए, और बोलता है कि मैं अपने पैसे से तुमको खरीदना चाहता हूँ, अपने सोने के सिक्कों से तुमको खरीदना चाहता हूँ। तो वो बोलता है कि ये सोने के सिक्कों की उतनी महत्वता नहीं है क्योंकि वो मेरे लिए ना कभी ख़त्म ना होने वाली खुशियाँ नहीं बन सकते हैं, इसलिए उसने उस चीज़ से इनकार कर दिया, वो मुकर गया इस प्रस्ताव को भी। फिर हुई शाम। अब शाम में मौसम सुहाना था और जो बगीचे थे, जो क्यारी थी, उसमें फूल उग रहे थे और तभी वहाँ पर एक मेड आती है। In the evening the man saw a beautiful garden full of flowers and fence of plants. A lady who looked after the garden came out and said she would give him a smile in return for his work. तो उन्होंने क्या बोला कि एक बहुत ही खूबसूरत गार्डन था जहाँ पे फूल और पौधों की जो क्यारी बनी हुई थी और एक लेडी थी, एक औरत थी, एक महिला थी जो उसकी देखभाल करती थी, वो आई और उन्होंने कहा कि अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो मैं तुम्हें बहुत अच्छी सी एक स्माइल दूंगी, एक मुस्कुराहट दूंगी, मेरी खूबसूरती ही तुम्हारा उपहार है। इस प्रकार उन्होंने अपनी बातों को रखा। The man found that her smile was for a short time and would melt into tears. Subsequently, he refused her offer also. और उसको ये समझ में आया कि उसकी जो मुस्कुराहट है, जो उसकी खूबसूरती है, वो चंद पलों की है, आज है कल नहीं है। जब वो बूढ़ी हो जाएंगी तो उनकी ये खूबसूरती जो आज है वो नहीं रहेगी, तो उसकी भी वैल्यू कम है। अगर वो अपनी खूबसूरती को इतना ऊंचा आंकती हैं कि किसी को किराए पे लिया जा सकता है, किसी को काम दिया जा सकता है, तो ये गलत है क्योंकि वो इतने वक्त के लिए तो रहेगी ही नहीं।
इसीलिए इस व्यक्ति ने क्या किया, इस ऑफर को भी ठुकरा दिया, इस प्रस्ताव को भी उसने ठुकरा दिया, क्योंकि चाहे वो कितनी भी खूबसूरत हो, चाहे वो गार्डन कितना ही सुंदर हो, वो बगीचा कितना ही प्यारा हो, लेकिन वो चीज़ क्या हमेशा रहेगी, वो हमेशा नहीं रहेगी, तो उसकी भी कोई वैल्यू, कोई कीमत नहीं है। अंत में क्या होता है, finally the man reach the sea shore where the sun shine on the land and it seem that the sea waves were breaking the boundaries. अब क्या हुआ, आखिरकार जो आदमी था वो समुद्र या फिर नदी के जो छोर है उस पर पहुंचा, जहां पर सूरज ढल रहा था, मतलब शाम भी खत्म होने पर आ गई थी, और जो है उसकी वजह से जो रेत है वो चमक रही थी सूर्य की किरणों की वजह से, और ऐसा लग रहा था जैसे सी शोर की जो लहरें हैं, जो नदी के लहरें आ रही हैं वो टूट रही हैं, मतलब वो आगे पीछे हो रही हैं, वो बहुत आगे तक आ रही हैं, बहुत पीछे तक जा रही हैं, मतलब बहुत ही अंट शंट आड़े टेढ़े एक फैशन में बिहेव बर्ताव में वो चल रही हैं। अब क्या हुआ, the child was sitting there and playing with seashells. एक बच्चा वहां पर बैठकर सीपियों से खेल रहा था। He raised his hand and said he had nothing to give him in return. क्या उसने अपना हाथ ऊपर उठाया और बोला, पहले तो वो बैठ के उसे देख रहा था और जैसे ही उसने उस व्यक्ति को देखा तो वो क्या समझा, ऐसा लगा जैसे वो उसे पहचानता है, और उसने बहुत ही अपनेपन से क्या कहा कि मैं तुम्हें कुछ नहीं दे पाऊंगा काम करने के लिए। तो उसने बोला, the man accepted his offer as he felt that he would not have to compromise his freedom. उसको अपनी स्वतंत्रता की जो है बलि नहीं चढ़ानी पड़ेगी अगर वो इस बच्चे के लिए, इस बच्चे का ऑफर जो है एक्सेप्ट कर लेगा, मान लेगा, और उसने उसके उस बच्चे का जो ऑफर था उसको ले लिया, अपना लिया, और यहाँ पे उसका जो काम ढूंढने का जो पूरा मकसद था वो पूरा हुआ। तो क्या हुआ, वो बच्चा जब सीपी से खेल रहा था तो उस बच्चे के पास दरअसल सही में कुछ था ही नहीं, असलियत में कुछ नहीं था, और उसने क्या कहा कि मैं तुम्हें कुछ नहीं दे पाऊंगा काम के लिए, लेकिन मैं तुम्हें हायर ज़रूर करना चाहता हूँ, मैं तुम्हें किराए पे ज़रूर लेना चाहता हूँ। तो वो व्यक्ति इसलिए खुश हो गया ये सब देख कर। दिन का अंत होते होते उसको एक सही जो थी नौकरी मिल गई थी जैसे उसे चाहिए थी, क्योंकि उसे ऐसी नौकरी चाहिए थी जहाँ उसको स्वतंत्रता मिले, जहाँ उसे अपनी खुशियों का या अपने आज़ादी का बलिदान ना देना पड़े, और इसी प्रकार उसने उस प्रस्ताव को अपना लिया। तो ये हमारी समरी थी और हमने इस पोम में क्या सीखा कि स्वतंत्रता हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, हमेशा रहने वाली खुशियाँ हमारे लिए ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि वो हमारे साथ हमेशा रहेंगी। जैसे मैंने शुरुआत में कहा था कि अगर हम हमेशा स्वतंत्र रहेंगे तो हम अपने हिसाब से अपने जीवन को जी सकते हैं। हमारे पास वो उस राजा की तरह पावर, उस बूढ़े व्यक्ति की तरह पैसा और उस फेयर लेडी की तरह, उस मेड की तरह हमारे पास खूबसूरती भी आ सकती है अगर हम स्वतंत्र रहेंगे और अपने जीवन से खुश रहेंगे तो। लेकिन अगर हम इन चीज़ों चीज़ों के पीछे भागते रहेंगे तो हम एक दबाव में दबते रहेंगे, एक दबाव के द्वारा नीचे जाते रहेंगे और कभी भी ना तो हम स्वतंत्र रह पाएंगे और ना ही सक्सेसफुल हो पाएंगे। तो ये थी हमारी ये पोम जो कि the last bargain, जो आखिर में अंततः उस व्यक्ति को आके अपना जो है गोल मिल गया, अपना उसने लक्ष्य प्राप्त कर लिया। और अब बारी है इस पोम के पोएटिक डिवाइसेस को पढ़ने की, जो कि हम करेंगे अगले वीडियो में, जिसे देखने के लिए आपको जाना है Magnet Brains की वेबसाइट पर, टाइप करें magnet brains डॉट कॉम और ऐसी स्क्रीन ओपन होगी जिस पे आपको अपना कोर्स सिलेक्ट करना है CBSE Hindi medium और अपनी क्लास जो कि class 8 है। आप Honeydew पढ़ रहे हैं तो आपको यहाँ पर Honeydew का ऑप्शन मिलेगा, वॉच नाउ के आइकन पर जाएं, उसे टैप करें। टैप करते ही ऐसी स्क्रीन ओपन होगी जहाँ पर आपको यूनिट सारी की सारी यूनिट्स मिल जाएंगी जिसके वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल हैं। जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं जहाँ आपको दिक्कत आ रही है उसे खोलें, वॉच नाउ पर जाएँ और उस वीडियो को पूरी तरीके से देखें। वीडियो को शुरू से आखिरी तक देखें ताकि आपकी डाउट्स क्लियर हो जाएं और उसके बाद भी अगर कोई परेशानी आती है तो कमेंट सेक्शन में आप उस चीज़ को लिख सकते हैं। ये सब मैं आपको क्यों बता रही हूँ, क्योंकि Magnet Brains पर 100% फ्री ऑनलाइन शिक्षा जो है वो उपलब्ध है 6 से 12 स्टैंडर्ड के बच्चों के लिए। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों से या अपने मित्रों से शेयर करें। तब तक के लिए थैंक यू।